असलाम अलाइकूम एन बेरी गुड मॉर्निंग जागो लाहॉर के साथ मैं हूं सेयदा अर्मला हसन जनाब आज का दिन रोज की तरह हम इनरजी के साथ शुरू करने वाले हैं अज मैं आखे खोलने में थोड़ी मुश्कील पेश आरी थी तो मैंने जल्दी ही तो आज मेरे पास चाय का मग तो नहीं है जनाब एक घर है अमरीकी रियासत है कालिफॉनिया वहाँ एक ऐसा घर है किसी छोटे से कस्वे में जो किसी थीम पाग की तरह लगता है और यह पत्थरों से बनाया गया जनाब इसमें मौजूद हर चीज वह बड़े बड़े पत्थरों की है और मुनफरत तरीन घर है मुक जावट के लिए चीज़ें वह भी आम घरों से नहायत मुक्तलिफ और मुनफरिद है और यह बहुत अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं आप असे लगता है जब आप अंदर जाते हैं इस घर के किसी गार के अंदर आ गया है और जो पत्रों से सजा हुए इस घर के मु पूशिश भी की लेकिन वो नाकाम रहे अलबता इस घर को खरीदने वाली शक्सियत मारूफ तो नहीं दौलत मन जरूर है जो इसको खरीदने में कामयाब होगी क्योंकि यह घर 28 लाक डॉलर में खरीदा गया है तो जनाब 28 लाक डॉलर का यह घर डिफनिटली आपने जब खुबसूरत घर में रहने तो खुबसूरत कीबत भी अदा करने पड़ती है तो यह ताधा घर कालिफॉर्निया एक चोटे से टाउन में था उसके हावाले से हमने आपको बताया है जनाब आज हमने आपको जैसे बताया कि पोल्यों का आलमी दिन मनाया जा रहा है इस दिन क कि अब पर आ सकते हैं कि अब पोल्यों का खातर खुआ को ऐसा ट्रीटमेंट अभी तक जो मेरे अब रिशर्च भी सुपा देखी उसमें एसस नहीं है क्योंकि हम वेक्सिन डेफिनिटली उसकी बन चुकी है और वेक्सिन के थूआ अगर उसका ट्रीटमेंट कर रहे हैं और हम डेफिनिटली जिसे मैंने अभी बात भी की कि पोलियो एक बहुत तकलीज दे जिसको अगार जाए मर्ज है इसके एक वेक्टम भी होंगे हमारे साथ उनसे हम बात करेंगे लेकिन मुझे बहुत खुशी हुई इनसे बात करके क्योंकि वो एक न्यूस पेपो में सब एड रसूल जो के अजय से मैंने भी उनका तारूफ करवाया के ये एक न्यूस पेपो में सब एडिटर है और इसके इलावा हमारे सथ पोलियो वेनिस के हवाले से मौजू थूंगे दॉक्टर मौनी रहमत जो के DG Health Service Punjab है दोनों को वेल्कम करेंगे वेल्कम दिशो थिशो thank you so much for coming सबसे पहले आधर डॉक्साब आपकी जारे बाएंगे पोलियो का आलमी दिन बैसिकली क्यों मनाया जाता है पोलियो का आलमी दिन बैसिकली डॉक्टर साख जिन्होंने पोलियो वेक्सीन एजाद की थी जी उनीसो चपन में उनकी बर्डे है जोड़ा तो उस हवाले से य दुनिया की तारीख में कि जिसकी वज़ा से पोलियो स्वाई दो या तीन ममालक के दुनिया से खत्म हो गया अनफॉर्टरियली पाकिस्तान अफगानिसान और नजीरिया ऐसे ममालिक है जहां से अभी भी पोलियो के कैसे दारे बाकी सारी दुनिया में खत्म हो गया और हम कोशिश करें और हमारे साथ जो हमारे लोग है जो हमारे अभलिक है, इसको अतावन शामिल है। तो बहुत जल्द आप जेखेंगे के पाकिस्तान भर से पोलीयों का खातम हुआ उफो की बात कीजिए तो अब ही भी पाकिसान में कितने पॉस्न लोग हैं जो पोल्यों का शिका हुए छे बच्चे सरफ लेकिन ये तदाद अब पहले से बहुत कम होगी पिछले साल 20 से उससे पहले 56 थे और 2014 में इनकी तदाद 306 थी तो अब तो ये बहुत कम होगी है और इसमें जो हमारे पॉलियो वर्कर्ज है उनका बहुत बड़ा हाथ है हमारी पॉब्लिक जो है वह बड़ा बड़ा रॉल है लेकिन अब हम बिल्कुल पॉलियो खितम करने के बहुत करीब है कि अगर आप पंजाब की बात करें तो पंजाब में गुजिश्टा 2016 में कोई केस नहीं था 2017 में एक केस लोधरा से रिपोर्ट हुआ और 2018 में अभी तक कोई केस रिपोर्ट नहीं ह हुआ ठीक है हमारे सब जया रसूल भी मौजुद है जया कैसे आप अलामदलिल्ला मैं बिल्कुल जया मुझे तो बड़ी खुश्य हुए कि आप प्रॉपर्ली अपनी लाइफस्टाइल आपका प्रफेशनल लाइफ भी चल रही है जाना जाएंगे पोलियो का प्रॉब्ल अब ही आपको किस तरह से आप अपनी जिन्दगी को लेके चले कि डैफिनेटली पूरी जिन्दगी का आप पे आगया तो मुझकल तो डैफिनेटली पेशा है दो जाते हैं लेकिन अनको मैं अल्लाताला को शुकर गज़ार हूं कि उसने इतने अच्छी पेरेंट्स और तो आलचा, आज findet के एड़ेट, इसा के लोग जटे कहते है, आप इसा जिक आपको इसा है और आपको देखते हैं तो इसा मेच मेरे लोगे लिए तो इसा है? पाकिस्तान में एक डिसेबल परसन के जो स्टीडियो टाइप से उनको ब्रेक करना चाहिए उनको प्रैक्टिकल लाइफ में स्ट्रीम जो है उसको सेर्कल में लाना चाहिए क्योंके कोई भी कमी किसी वजह से बंदे को डीप गरिट नहीं होना चाहिए बलके इनसान हर अजम हो तो वो सब कुछ कर सकते हैं अच्छा हम में पोल्यो की बात करें अब वाक्सिनेशन अभी तक कुछ खास मतलब खातर खुआ मुझे इस तरह से कि मैं सुभवी रीसेच पढ़ी थी पोल्यो का हवाले से कुछ में कोई कहले ना कि 100% गारेंटी वाक्सिनेशन से के ये पोल्यो का टाक नहीं होगा ऐसा है ये बिल्कुल जैसे जैसे पॉल्यो वाक्सिनेशन की शरा बढ़ती जाती है बिल्कुल भी नहीं आते हैं लेकिन अगर कोई बच्चा मैल नरिष्ट है जागजाई कलत का शिकार है उनमें कुछते मुदाफवत ज़रा कम होती है और वह पोल्यो के कत्रे पीने के बावजू बहुत काम होती है यह नहीं आपको बहुत गोहर से देखे तो पता चलेगा के इस बच्चे को पोलिया है बहुत गोहर से वनना वो चलेगा फिरेगा भागेगा दोड़ेगा हम बचों की तरह हो जो हमारा केस हो था चकवाल में इसमें 12 डोस पी जे थी और उसमें वो अलम्द ठीक चलता है तो जो और नॉर्मल ही अभी आयर आप देखे तो 2016 में कोई केस नहीं आया पंजाब में तो इसका बतलब है अग वेक्सिनेशन हुई तो पोलियो का केस नहीं आया सत्रह में सरफ एक केस आया रोद्रह से और 18 में फिर कोई केस नहीं है तो आपको लिखते कि व चार आजार बच्चे जो है वो पोल्यो के लिए इन्वेस्टीगेट कर चुके अंजाब में और उन्में किसी में भी ऑलियो का वारिस नहीं पाया गया तो किस तरह की वेइनिस केंपेंज अभी भी की जारी है क्योंकि अभी भी लोगों को जैसे अवेज द्रूर जरुव से वेक्सिनेशन के हवाले से थोड़ी ज्यादा है जो शहरों में हैं लोग वोज़ए उस तरह से लोगों को कोई फीर है कि शायद हमाली कोई वेक्सीन में नुक्साइब या कोई वेक्सीन की कॉलिडी नहीं है या पिर हमहर महीने उनके दरवाजे पर कत्रे प्लाने आ जाते हैं और अभी जो एक लेटर सर्वे हुआ जो पाकिसान डेमोग्राफिक हेल्थ सर्वे जो फाकिव को मत ने किया तो पंजाब में ये बड़ी इंट्रस्टिंग चीज देखने में आई कि जो देही राके में है उनमें वेक्शिनेशन शेहरी राकों से ज्यादा है अच्क किन्म हम मुथ मैं इंसाला हैं ज्यादा फोकस करे क follower चारी लाकों कि दिरूब के पहले हमारा ज्यादा फोकस देही राकों य मुथ檀 वहां पे सूर्थ हाल ज्यादा बेटर होगी और दोनमें पाँच फीसद का फारग है तो अब हम दो शेरी आखियो कास्वोड पर जो हमारे अर्बन स्लम्स है जो हमारी कच्छी अबादिया है यह जहां पर हमारे खाना बदोश्च वगारा करते हैं उन पर हम जादा फोकुस करें तो इमानों को शुक्रिया दा करते हैं कि सोमत जा बह